बढ़ते आगे, सोनिया गांधी के दामाद रॉबर्ट वाड्रा और उनकी कंपनी स्काईलाइट हॉस्पिटलिटी को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। जानकारी के मुताबिक DLF जमीन सौदों में हुई आमदनी के आयकर विभाग से समीक्षा जारी रहेगी। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में रॉबर्ट वाड्रा की कंपनी को किसी भी तरह की राहत देने से साफ इनकार कर दिया। दरअसल स्काईलाइट हॉस्पिटलिटी ने सुप्रीम कोर्ट में आयकर विभाग की कार्रवाई को रद्द करने की मांग करने की याचिका दायर की थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने याचिका खारिज कर दी और इसका मतलब आपको बता दें कि इस मामले में दिल्ली हाईकोर्ट का आदेश अब बरकरार रहेगा। आपको बता दें कि स्काईलाइट हॉस्पिटलिटी की अगर बात की जाए तो एलएलपी ने मई 2016 में स्काईलाइट हॉस्पिटलिटी प्राइवेट लिमिटेड के अधिकार और दायित्वों का अधिग्रहण किया था। अब सुप्रीम कोर्ट के इस निर्णय के बाद गांधी परिवार के दामाद रॉबर्ट वाड्रा और स्काईलाइट के दूसरे अधिकारियों के साथ पूछताछ की जाएगी। तो इस मामले की अगर बात की जाए, मामला है क्या? आ, पूरा जो मामला है वो स्काईलाइट हॉस्पिटलिटी से जुड़ा हुआ है, जमीन से लेकर। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आपको बता दें कि DLF से कर्ज लिया गया था इस कंपनी की तरफ से और कथित रूप से DLF से पांच करोड़ रुपए का कर्ज लिया गया। उसने इस धन का इस्तेमाल जमीन खरीदने के काम में किया और आपको बता दें कि बाद में उसने उसी जमीन को DLF को 50 करोड़ रुपए में बेच दिया। ये कुछ इस तरह का मामला था कि जिस आपको बता दें कि पांच करोड़ का जो लोन लिया गया या कर्ज लिया गया, उसके बाद उस पैसे का इस्तेमाल जमीन खरीदने के लिए किया गया और बाद में स्काईलाइट हॉस्पिटलिटी की तरफ से यही जमीन DLF को 50 करोड़ में दे दी गई। तो रॉबर्ट वाड्रा के लिए मुश्किलें आपको बता दें बढ़ गई हैं। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो याचिका दायर की गई थी कि आयकर विभाग इस मामले की समीक्षा।